आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार जगदलपूर में डॉक्टरों ने क्या विरोध प्रदर्शन सिर पर पट्टी बांद कर जताया विरोध जगदलपूर में भक्त माता कर्मी की जेन्ती जेन्ती पर साहु समाज ने निकाली शोभायात्रा बलरामपूर में महा विद्याले के प्रिंस्पल की दिखी बड़ी लापरवाही मूग बधिर को परिशा देने से किया वंचत बलरामपूर में पुलिस अदिक्षक ने गूगल को लिखा पत्र पत्र लिख कर जताई नाराज की सरगुजा में जारी है मदुमक्खियों का अतंक मदुमक्खियों ने ली महिला की जान नमस्कार मैं उशा भारगाउ स्वागत है आपका प्राइम 36 गड़ में जगदलपूर के सूरजपूर जिले में होली के दिन हुए डॉक्टर अनीश कुमार पर हमले के विरोध में डॉक्टरों ने सिर्पर पट्टी बान कर विरोध प्रदर्शन किया साथी डॉक्टरों के लिए सुरक्षा विवस्था की मांग भी की वही विरोध करने के लिए उस मार्कृट के अगेस्ट में आज हम चाहते हैं कि डॉक्टर सुरग्षित नहीं है इसलिए आज हमको यहां पर मजबूरन हमको आकर किस तरह से नारेबाजी करना पड़ रहा है जिस तरह से डॉक्टर अनिस के साथ सुरजपुर में घटना घटी वह बहुत ही निंदनीय थी सासन की जितने भी नियम कानूं है सारे टोड़े गए और हम चाहते हैं कि डॉक्टरों को जो आब एक तरह से भगवान का दर्जा देते हैं आज उसको जब बुरी तरह से पीटा जाता है तो आपकी वह भावना कहां चले जाती है एक डॉक्टर होली के दिन सारे मेडिकल कॉलेज सारे इंच्टिटूट हर प्हक से चीमें जीए होल्ट में जो जो प्रोटेष्ट किया जा रहा है उसी के तारतम में जयद्र पूर पंप हम प्रोटेश्ट को अंजा है कर रहे हैं उनलगों कि अविनWe hustle स्कुरिक से इस एक तरवाई बल्डराम्पूर्गे राजपूर साशगी महाविद्याले में प्रिनसिपल बीके गर्ग अपने隨क नाव से एक वर फिर कृंक थे महाविद्याले कि प्रिंस्पल ایک परिक्षा फॉर्म जमा नहीं कर पाए और परिक्षा से वंचित रह गए। परिक्षा में नहीं बैट पाने की शिकायत को लेकर विकलांग शात्र ने बलरामपूर कलेक्टर सहीत राचपूर S.D.M. से गुहार लगाई है। लेकिन इनके ओर से कोई पहल अभी तक नहीं जिससे चात्र और उसका परिवार बेहद निराश और मायूस है। की अंतर जातिय शादी से नाराज वधू के पिता ने S.P. को लिकित शिकायत दी है। शिकायत पत्र में लिखा गया की मुख्यमंत्री कन्या विवा योजना के तहट सामोहिक विवा का योजन किया गया था। जहां शिकायत करता की बेटी का मुस्लिम समुदाई के लड़क लखी भरणा के लखी अक्राइब कर लिए सिर्फ चोड़ी जोड़ी है। लोगो कोई जानकारे में यह सी। इससे पता चला है। अगर रहे हाल के बात है सर। अगर जिद्द में बहगाया हमको ने पता चला कि नहीं पक्रता में सर बता रहा है। मुष्ब कंवा ही अधरी में मालम हो When Pacific में से एक मुस्शम समाज का सम्पर हि इसकरिवेट तीकि उठी मुधि के साफ मुझे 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 अने मालम हुआ एक जो बोधा को रही ऑन तो सॉस्परागी ऐनियुसरा रिषा धर्म का तीक लेकिन अभी जो कई बाते हैं जो भाद जनता पार्टी की वर से उठाई जा रही है कि वहां पर मानमी भाद जी भी थे वहां पर करते हैं लेकिन इसमें अगर साधी सासन की नितियों के अनसार हुई उसको जोका विली आ सकता है और जो भी यह लोग आज उठा रहे हैं कि वह काम पंचायत पटना में मुखमंत्री कन्या भी आवेजना के तहत पचासी जोड़ा का साधी संपन हुआ जिसमें हम लोग का गोंड जाती के एक लड़की है वसंती नाम की उनका साधी हरुक खान के साथ हुआ इसलिए हम लोग इसे साधी से अपति जनक करते हैं कि सरकार इ जाती ब्याओ ना करें और हम लोग का गोंड समाज को गुम्रा करके इनका साधी कराया गया है और इसमें हमारे चेत्रे के प्रेवनगर विधान सावद शेत्रे के बिधायक भी इसमें आये थे उनको वासिरवाद देने के लिए मां चाहता हूं कि विधायक जी भी गोंड स करने के निर्देश दिये हैं जांच पर जो भी तत्य आएंगे उस पर वधानी कारवाई की जाएगे दिनांक 13 मार्ट 2023 को रामनुनागर में जो विवास संपन हुआ था उसमें एक जोड़ी का निकाह पढ़ा गया था और उसमें जो बहार वधू थे उनके दौरा जो अमे पत्र भी उसमें सल लगन थी साथिस्तान दोनों जोड़े बाली भी और सासंग की जो निमानों सार में सभी निमों का भाली दरते हुए उसमें बलरामपुर की जिले राचपुर में साहु समाज मिने मा कर्मा देवी की जयनती पर जिलास्तरिय सोभा यात्रा निकाली और ए रैकडों की संख्या में समाज के लोग शामिल हुए सरकुजा में मधुमक्खियों का आतंक जारी है तो वहीं मधुमक्खियों ने एक महिला की जान ले ली बता दे कि अब तक जिले में मधुमक्खी के हमले से चार लोग अपनी जान गवा चुके हैं कि अब तक चार लोगों की जान ले चुके हैं ये बहुत मधुमक्खियों की आतंक से पूरा जिला आतंक में है परिशान है आपको पता दे अब तक चार लोगों की जान जा चुकी है मधुमक्खी के हमले से अभी हाल ही में एक महिला की जान चली गई मधुमक्खी के हमले के चलते आपको पता दे मधुमक्खियों ने महिला की जान ली सुक्मा के कोटर ब्लॉक मुख्याले में अस्पिताल प्रबंधन की रापरवाही से फिर एक मरीज की मौत हो गई कि अस्पिताल में ऑक्सीजन सिलेंडर ना मिलने से एक मरीज की मौत हो गई मरीजों ने बताया कि अस्पिताल में एक्सरे करने की मशीनों से खराब हैं वहीं ऑपरेट करने वाले टेक्नीशियन का अभाव भी है जिसका खामियाजा यहां के मरीजों को अपनी जान गवा कर चुकाना पड़ रहा है जगदलपुर के आड़ा वाला में एक वाहन में अचानक आग लग गई जिससे वहां के लोगों में हरकम्प मज गया तो वहीं यह घटना वाहनों और उन्हें चलाने वालों की सुरक्षा के उपर एक बड़ा प्रश्णिचिन है हलाकि इस घटना में किसी भी जानमाल की हानी नहीं हुई है दंदिवाड़ा में कई जगहें पर ओले गिरे और कई जगहों पर बारिश का कहर दिखा जिसे जनजीवन अस्त्वयस्त हो गया तो वहीं दंदिवाड़ा मार्व की सफेज चादर ओड़े दिखाई दिया और जगदलपुर में भी लगातार बारिश से जनजीवन अस्त्वयस्त रहा और आवा गमन में भारी तकलीव से जनता परिशान रही साथ ही फसलों को भी भारी नुकसान पहुचा है जगदलपुर में साहु समाज ने मा कर्मा देवी की जेनती पर जिलास्तरियस सोभा यात्रा निकाली कहा जाता है कि भक्त माता कर्मा जी ने छोटी सी उम्र में श्री कृष्ण की भक्ती की शुरुवात कर दी थी तो वहीं सब कुछ छोड़ कर सिर्फ श्री कृष्ण भक्ती में लिन रहा करती थी बलरामपुर में पुलिस अधिक्षक ने सक्त रुक्त दिखाते हुए गूगल को पत्र लिखा आमजन के साथ लगातार हो रहे साइबर फ्रॉड की घटनाव को रोकने के लिए पुलिस अधिक्षक ने एक बार फिर गूगल कम्पनी को पत्र लिखा है बता दें कि गूगल कंपनी को पहले भी पत्र लिखा गया था जिसमें वांचित जानकारी और आवश्यक्त सहीयोग पत्र ना करने प्रदान ना करने पर पुलिस अधिक्षक ने नारिबाजी जाहिर की थी नाराजगी जाहिर कीती साथ ही सपष्ट और साफ सब्दों में कड़ा पत्र लिखकर निर्देशित किया है कि वांचित रिस्पॉंस नहीं मिलने पर गूगल कंपनी को माननी नियाले में उपस्थित किया जाएगा जिसमें लोग अपनी गाड़ी कमाई को खो रहे हैं इसी को ध्यान में रखते हैं हमने पूर में भी गूगल इंडिया को और गूगल इंडिया को लेटर लिखा था उनके नॉडल ओफिसर्स को भी और उनसे जानकारी मांगी गई थी अलग-अपरादों के सम्मन्द में के जानकारी और इस तरह की घटनों के पुंटरवर्ति ना होने के लिए स्ट्रॉंग एक्शन नेने के लिए उनको लिखा गया था लेकिन अभी तक कोई खास रिस्पोंस हम लोगों को नहीं मिला है इसी तरह आई जी अंभीकपूर द्वारा भी गूगल ना से गूगल को बल अर्व की टीम को पूरा मनुद्वन में प्रेश होने के लिए उनके लिए पुलाए जाए चाहता है आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सर्च साहस सर्व